हेलो और वेलकम तो दिस वीडियो दिस देव्यादव और आज हम एक और महत्पून टोपिक के उपर बात करने वाले हैं जिसका नाम है आर्टिकलज articles के उपर बात करने से पहले में बता दूँ ये उतना subtle topic नहीं है इसलिए से बहुत ध्यान से हमें समझना है क्योंकि ये जो है exam में हमारे marks छीन सकता है तो इस topic में क्या क्या बाते हैं जिने हमें समझना है और आज हम articles जो है अच्छे से समझेंगे क्योंकि वाकि में जो है articles क्या होते हैं उससे पहले मैं आपको बता दूँ भई अगर अभी तक आपने अभ्यास मेंच नहीं खेला है final में के आने से पहले तो आप जो है mock test series जो है ने join कर सकते हो क्योंकि final exam में अगर performance अच्छा देना है तो कुछ practice exam आपको लगाने होंगे तब ही जाकर final exam में गलतियां कम होगी जिनके लिए हमने यह ऐसा platform बनाए हुए आप लोगों के लिए ही यह बनाया है इसलिए आप इनका जो है इस्तमाल कीजिए और इनका लाव लीजिए अगर आप लोग को payment संबंदी problem आती है तो आप पैटीम कर सकते है इस number पर या फिर आप account number में भी direct transfer कर सकते हो कहाँ पर आपको ये जो है mock test मिलने वाले तो वो जो है आपको topper temple.com ये जो हमारी website है यहाँ पर आप जाएए और यहाँ पर आपको जो है mock test यहाँ पर मिल जाएंगे ठीक है इसके लावा खुशकबरी या अच्छी ख़वर यह है कि हम यहाँ पर ही है जो आपका इनी mock test मे जो है cover कराने वाले हैं जिससे कि आप क्यूंकि एंग्जाम में जो है इनका जो है जो portion रहने वाला है वो ज्यादा रहने वाला है इसलिए इनको जो है वो ही पतयारी करा देंगे इसके लावा ये भी धियान रखना है कि हम कुछ test भी बना एसे भी बना रहे हैं जैसे कि पत टोपिक्स उनके जो मौक टेस्ट है वो भी बना रहे हैं जिससे आप वहाँ जाकर जो है उन्हें सेट लगा कर या उन्हें याद आप कर सको है ना एक और बात यह है कि जो भी हम टोपिक अब पढ़ने वाले हैं जैसे आज हम जो है आर्टिकल्स की उपर बात करने वाले हैं तो इन आर्टिकल्स का भी मौक टेस्ट जो है इस वीडियो के बाद जो है आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा यानि जिन्हों ने भी टेस्ट स्रीर पर्चिस क्यों ही है वो इन सब भी सुविधाओं का जो है लाव उठा सकते हो फिलाल हम हमारे कोशन पर आते हो और हमार इस्तमाल करते हैं क्यों करते हैं देखो दो तरह के आर्टिकल होते हैं एक आर्टिकल होता है डेफिनेट और एक आर्टिकल होता है इन डेफिनेट का मतलब होता है फिक्स निश्चित सुनिश्चित या एक ठीक है वो हता है डेफिनेट इन डेफिनेट का मतलब जो फिक्स घर में हो और आपके घर में जो है तीन खड़किया है ठीक है आप अपने घर में हो और आपके घर में ये तीन खड़किया है यहाँ पर जो है आपकी जो है मम्मी खड़ी हुई है और यहाँ पर जो है आप खड़े हो ठीक है अब आप अपनी मम्मीस कहते हो के मम्मी जो है तो लेकिन ख़डकी खोल दो लेकिन मम्मी से जब आपने खडकी खोलने का कहा तो मम्मी के पास तो तीन खडकीों के विकल पे तो वो तीनों में से क्या खोले तो यहाँ पे इंग्लिश में से बोला जाएगा open a window याणि यहाँ पर यह इस्त्माल किया जाये, क्यों? क्यूंकि मम्मी को अभी यह पता नहीं कि उन्हें किस खड़की को खोलना है लेकिन अगर मालो आपके घर में जो है तीन खड़किया ना हो, आपके घर में केवल एक ही खड़की हो तो तब आप जब मम्मी से कहोगे कि मम्मी खिड़की खोलो तो आप मम्मी को पता है कि वो किस खिड़की के बारे में बात कर रहा है तो हम इस्तमाल करेंगे open the window ध्यान रहे कि कहने वाला और सुनने वाला जब एक ही चीज के बारे में बात कर रहे हूं दिहान से सुनना, कहने वाला और सुनने वाला, जब एकी बात के एकी चीज, एकी इस्थान के बारे में बात कर रहे हो, तब हम उससे पहले जो है दा का इस्तमाल करते हैं, लेकिन कहने वाला और सुनने वाला दोनों के लिए मैच नहीं कर रहा है, तब हम वहाँ दा का इस्तम किया हैं और आपने ये कह दिया कि मम्मी open first window तो देखो open first window यानि पहली खड़की खोलो जब आपने अपनी मम्मी से बोलोगे कि पहली खड़की खोलो तो मम्मी को पता है भले ही तीन खड़की खोलना है जो first number पे ठीके तो वो यही खड़की खोलेंगे यानि फिर से यह जो first आने के कारण वो जो खड़की है वो fix हो गई यानि first शब्द के पहले भी हम क्या करेंगे दाइस्टमाल करेंगे यह से ही first हो second हो third हो ठीके तो यह भी क्या होते है fix होते क्यूंकि अगर आप second window खोलने का होगे तो मम्मी यह खोल देंगे third का का होगे तो यह खोल देंगे तो ये वाली खड़की खोलना है, इसका मतलब ये fix हो गया, last के कारण ये एक ही खड़की, जो है fix हो गया, last के पहले भी हम क्या करेंगे, दा जो शब्द है इस्तमाल करने वाले, इसलिए यहाँ पे कुछ शब्द है, जिसके कारण ये जो है fix हो जाते हैं, मालो, कि भाई जो वो इसे हैं, मतलग नीचे से ऊपर की उसमें, तो आप आपने कहा कि मम्मी, जो सबसी ऊपर वाली खड़की है, उसे खोलो, तो इंग्लिश में इसे क्या बोलेंगे, उपन दा टो बिंडो, तो इहां पे दा इसमाल क्यों किया, क्योंकि यह रखना है, यह रहिया धिया कहे, तो इस तरीके शब्द कभी भी आते हैं तो आपको क्या करना है वहाँ पर केवल यानि A-N दा में से हम केवल और केवल वहाँ दा इस्तमाल करेंगे जब भी आपको एसे शब्द नजर आते हैं ठीक है ओके तो अभी आप बताईए कि इस जो कोश्चान इसमें क्या एरर है फुटबोल लीजेंड पहले टर्न अर्जेंटीना फारवर्ड लियोनर मेसी एज ए बेस इन दा लास्ट यादे को लास्ट के पहले तो दा इस्तमाल है तो करेक्ट है लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो यह बेस्ट यानि बेस्ट क्या है एक सुपरलेटिव डिग्री है और हमने क्या कहा है सुपरलेटिव डिग्री से पहले हम क्या करते हैं दा का इस्तमाल करते हैं ठीक है तो बेस्ट यानि जिसके भी आगे भाई यह पीछे स्ट शब्द इस परकार से लगा है यह सुपरलेटिव डिग्री होती है लोंगेस्ट टपेस्ट हाइस्ट ठीक है त पिर से हम समझ गए कि टॉप शब्द क्या है जिसे लास्ट है फर्स्ट है ऐसा ही टॉप होता है तो इसलिए यहाँ पर एस्तमाल नहीं होगा बलकि हम यहाँ क्या करेंगे दा जो है वो इस्तमाल करने वाले आगे कर बढ़ें tea which I am drinking is hot क्या होगी error सोच के बता हो अरे भाई तयारीक हो गई होगी न अब तक तो तो यहाँ पर देखो चुकि हमने देखा था कि अभी जब हमने लास्ट फर्स्ट इस तरीके शब्द इस्तमाल करने से वो जो जिसके उपर हम बात कर रहे हैं वो फिक्स हो जाता यानि जो न किसे हूँ विच और देट हूँ विच और देट इन तीन शब्द के आने से भी जो नाउन है वो डेफिनेट हो जाती मतलब क्या हुआ मतलब यह हुआ कि यहाँ पर टी विच आ हैं ड्रिंक है यानि हर किसी चाय के बारे बात नहीं बोल रहा है वो कह रहा है टी जो मैं पी तो हुआ यहां पर टी जो है इसके पहले हमें दा इस्तमाल करना हुगा क्यूकि यहां पर विच जो शब्द यहां पर इस्तमाल हुआ है। तो who which that इन शब्दों के लिए ध्यान में रखना है कि जो है दा जो है हम इस्तमाल करेंगे नाउन के पहले एक और बात ध्यान रखना कि that जो है इसका careful रहना है क्योंकि इसके अलग-अलग अर्थ होते हैं जैसे that का अर्थ जब जो होता है तब तो हमें दा इस्तमाल करना है लेकिन that का अर्थ होता है कभी-कभी वहे के उसमें ऐसे इस्तमाल भी होता है तो that को थोड़ा सा careful रहना बाकि ये तीन शब्द आप ध्यान में रखो एक्जाम ऐसे ही जो है कोशन रहने वाले who, which, that इनके लिए हम noun से पहले दा इस्तमाल करेंगे ये जिसे यहाँ T के पहले हमने दा इस्तमाल किया next बात करें तो आप आप लोग बता पाओगे आप लोग काफी समझदार हो गए हो in science the credit goes to a man who अरे भई who दिख गया है यहाँ who यहाँ दिख गया है तो man यहाँ पर है तो a इस्तमाल क्यों करोगे यहाँ पर दा इस्तमाल करेंगे भई who, which, or that जब भी हमें दिखता है तो हमें articles में से केवल और केवल दा लेना है ओके? ओके, आगे बढ़ते है I know a doctor you are referring to देखो, normally क्या होता है? कि जो डॉक्टर शब्द है डॉक्टर, टीचर, प्रोफेसर यह जो प्रोफेशन है ठीक है? सिंगर, डांसर इनके पहले हम A.N. आर्टिकल में से ही कुछ न कुछ लेते हैं ठीक है? तो यानि अगर मैं केवल part A और part B को देखो तो यह दोनों part क्या है? एकदम सही है यानि मैं माल लेता हूँ कि COD मेरे पास है ही नहीं C मेरे पास है ही नहीं I know a doctor तो यह सही है I know a dentist सही है मैं एक dentist को जानता हूँ इस सही है लेकिन कहने वाला और सुनने वाला दोनों एक ही बात कर रहे हो कहने का मतलब यह कह रहा है I know a doctor you are referring to मतलब मैं उस doctor को जानता हूँ जिसके बारे में तुम बात कर रहे है जिसके तुम recommend कर रहे हो यानि अब कहने वाला जिस doctor को जानता है उसी doctor के बारे में सुनने वाले को भी पता है यही अर्थ है तो जो डॉक्टर है वो हर कोई नहीं है यह एक फिक्स डॉक्टर है जिसके बारे में यह भी बात कर रहा है जिसके बारे में यह भी बात कर रहा है इसलिए यहाँ पर जो ए है यह इस्तमाल नहीं होगा बलकि हम जो है यहाँ पर दा जो है वो इस्तमाल करने वाले है ओके नेक्स्ट धीरे धीरे सब समझ में आने लगेगा जिससे इसे कहानी आगे बढ़ती जाएगी पुलिस आस्क्ड अस अवाउट अवर मुवमेंट ओन ए नाइट ओफ क्राइम बहुत पुलिस न जो है हमारे क्या गतिविदिया रही थी जो अपराद हुआ था घटना की रात को हमारी क्याके गतिविदिया रही थी उस संदर में है ना तो यहाँ पर अगर हम देखें कि तो जिस रात को घटना हुई थी उस रात के बारें बात चल रही या हर किसी रात के बारें बात नहीं चल रही इसलिए हम क्या करेंगे दा नाइट का इस्तमाल करेंगे यानि उसी परकार से आपके पास थी इन खड़किया थी आप हर किसी खड़की के बारें बात नहीं कर तो यहां पर देखो बताओ क्या होने वाला चेक करो क्या आंसार आने वाला है देखो यह आपको याद ही रखना है कि यह जो सब्ध है type of यानि इस तरह के शब्द type of kind of rank of post of title of इस तरह के जो शब्द है इनके साथ article इस्तमाल नहीं होता है यानि यहां पर जो यह है यह गलत इ बोलेंगे इसे हम बोलेंगे ही नहीं हम क्या लिखेंगे I don't like that type of man ऐसा ही अगर हम देखें तो यह ध्यान में रखना है यह इंपोर्टेंट कोश्चन है कि आपको जो है ऐसा जिसे अगर by plane भाई आपको जा रहे हो यातर कर रहे हो by plane by car से करते हो या by bus से जाते हो तो इनके बीच में आर्टिकल नहीं आते है यानि यह correct है लेकिन अगर ऐसा आजा है by a plane by a car by a bus by a train तो यह क्या होगा गलत होगा ठीक है क्योंकि हम यातियात के साधन जो है उनके साथ हम जो है आर्टिकल इस्तमाल नहीं करते हैं ओके next राहुल सजेस्टेट तो इस विर्दर्स देट they should go to the school regularly and do their homework sincerely ओके देखो यह जो concept है यह 3-4 questions इसके जैसे हैं अभी आगे तो आपको यह समझ में आ जाएगा थोड़ा सा इससे समझने की कोशिश करो कि देखो आर्टिकल में एक concept और चलता है और वो जो concept होता है वो होता है कि भई जिस काम के लिए जो place बना है जिसे school किस के लिए होता है पढ़ने के लिए भई study के लिए सही है ना temple यानि मंदर किस के लिए होता है मंदर किसके लिए होता है वह पूजा के लिए prayer के लिए यानि प्रातना के लिए सही है ना तो जो काम जिस जो इस्थान जिस काम के लिए बना है अगर वहाँ वही काम हो रहा है त तो उस इस्थान से पहले जिसे स्कूल, टेमपल, जेल, भाई जेल किसके लिए किर्मिनल के लिए किर्मिनल गो टू जेल ठीक है तो यहाँ पे जो है किर्मिनल के लिए जेल बना है तो यानि जेल में अगर किर्मिनल जाते हैं टेमपल में अगर आप प्रियर करने जाते हो इस शब्दों के आगे जो है आप आर्टिकल इस्तमाल नहीं करोगे यानि जिस काम के लिए जो इस्तान बना है अगर वही काम हो रहा है तो आप आर्टिकल इस्तमाल नहीं करोगे यानि यहाँ पर अगर हम देखें के राहुल सजेस्टेट टू इस विर्दर देट देशुड गो to the school regularly भई उसने अपने भाईयों से कहा कि उन्हें जो इसकूल है regular जाना चाहिए क्यों जाना चाहिए और क्या करना चाहिए and do their homework sincerely यानि ये homework शब्द से भी हमें पता पड़ गया कि उन्हों वो अपने भाईयों से कहना चाह रहा है कि भई इसकूल जो है to the school तो ये भी क्या होगा गलत होगा क्यों गलत होगा बच्चे जो है इसकूल जा रहा है तो पढ़ने ही जाएंगे तो ये भले ही वहाँ पे homework के ऐसे शब्द ना भी हो तब भी हमें इनको जो है थोड़ा समझना है कि जो बच्चे हैं वो इसकूल पढ़ने के लिए ही जाने वाले यानि जब आप इसे हटा दोगे तब ये क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा ठीक है तो येसे ही question का answer आप दो वेन रोहित वाज गोइंग तू टेंपल टू विजिट इस फ्रेंड लले थी यानि रोहित जो है मन्दि जा रहा है अपने दोस लले से मिलने धोडे है लेकिन मंदि के लिए काम हो कौन सारा है कि वे दोस से मिलने जा रहा है इसलिए यहाँ पे चुकी वो जिस काम के लिए वह प्लेस वह इस्तान बना है वह काम नहीं हो रहा है इसलिए हम यहाँ पे जो है दा इस्तमाल करेंगे किलियर अगर यह समझ में आ गया है तो मैं एक और कोश्चन दूँ ठीक है ओके इससे समझने में थोड़ा सा आप लोग जो सोड़ा सपोर्ट कीजिए देखते हैं आफ्टर रिटर्निंग फ्रोम दा जेल ही है और एक साधरन जिंद की जीने के लिए क्लिए क्या किया है उसने वादा किया है तो आफ्टर रिटर्निंग फ्रोम दा जेल देखो जेल से कौन रिटर्न होता है किर्मिनल और यहाँ पर भी कौन रिटर्न हुआ है किर्मिनल हु तो after returning from the jail यानि jail गया किर्मिनल ही है वो किर्मिनल जेल ही जाते हैं इसलिए यहाँ jail से पहले दाइस्तमाल नहीं होगा उमीद है कुछ-कुछ समझ में आया होगा खेर आगे बढ़ते हैं Okay He fell heavily and this caused him great pain यह थोड़ा सा इसे समझना होगा वो समझना ऐसा है कि देखो अगर मैं आपसे पूछू कि articles क्या होते हैं तो आप बताओगे कि articles जो है adjective होते हैं adjective क्या होते हैं तो आप बताओगे adjective जो होते हैं वो होते हैं जो noun की विशेष्टा बताते हैं यानि noun की quality बताते हैं यानि articles adjective होते है adjective noun की quality बताते हैं यानि कभी भी अगर articles आएगा तो noun का होना वहाँ जरूरी है यानि आप सिर्फ a good अकेला नहीं लिख सकते क्यों? क्योंकि यहाँ पे noun नहीं good यानि अच्छा यह विशेशाड adjective है यानि आप a good man यह लिख सकते हो जो कि क्या होगा? correct होगा यानि articles का इस्तमाल करने के लिए आपको जो है noun चाहिए दूसरी बात adjective का भी इस्तमाल करने के लिए जैसे good है तो उसके लिए भी आपको जो है noun चाहिए यानि adjective जो है आप अकेला इस्तमाल नहीं करोगे यानि article जैसे a good यानि article और adjective अकेले भी इस्तमाल नहीं होगे, कहने का मतलब है कि तीन चार बाते हैं जिन्हें ध्यान में रखो कि जब articles plus adjective हो और noun हो तो ये क्या है? सही है, जब articles हो और इसके बाद adjective हो और noun जो है वहाँ ना हो, तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, जब articles हो और क्या हो? noun हो, तो ये भी क्या है? सही हो जाएगा क्यों? क्योंकि जैसे हम लिखते हैं, a boy तो ये सही है, लिखते हैं, a boy तो ये कुछ नियम है, जिन्हें आपको ध्यान में रखना है अब जो सबसे important नियम है, वो ये, कि जब भी, कहने का मतलब है कि adjective और noun आजाए, ये important नियम है adjective और noun आजाए तो बेसे तो correct है, लेकिन ये ध्यान रखना है, कि जब भी adjective और noun, बहुत important बात में आपको बता रहा हूँ, कि adjective और noun आजाए, जैसे adjective good और noun क्या है, man, व्यक्ति क्या है संग्या noun, तो आपको ये ध्यान रखना है, कि आपको आगे जो है, article इस्तमाल करना ही है, an में से कुछ ना कुछ आपको इस्तमाल करना ही है, जैसे यहाँ पर क्या होगा, a इस्तमाल होगा a क्यूं होगा, जिसके बारे मैं आगे आपको बता दूँगा यहाँ पर क्या होगा ए इस्तमाल करना ही है क्यों जब भी adjective आजाए या noun आजाए तब आप article जो है इस्तमाल करोगी ऐसा ही अगर हम देखें तो देखो pen यानि दुख, दर्द तो यह क्या है noun और great यानि जैसे good था यासा ही great है तो यह क्या है adjective तो यह noun है यह adjective है इसलिए great pen से पहले ए इस्तमाल करना अनिवार्य है तो भी next question की उपर बात करते हैं और यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ देखो क्या देख रहा है मैं one of the girls I share with is a British तो देखो हमने कहा है कि जब भी आप articles या adjective इस्तमाल करते हो तो वहाँ आपको noun जरूर चाहिए तो यहाँ पर British एक adjective है एक British Indian यह सब क्या है adjective है तो adjective है लेकिन इसके बाद में हमें कोई भी noun नजर नहीं आ रही नजर नहीं आ रही तो यह जो part है यही पर error है कुछ ना कुछ यहाँ पर होना जरूरी है noun होना जरूरी है यानि कि यह उसी तरह से गलत है जिस प्रकार से एक good हम जो लिखते है यह गलत है तो ऐसे ही a British यह जो है यह भी क्या होगा गलत होगा चीक है क्योंकि adjective और article बिना noun के इस्तमाल नहीं किये जाते हैं ओके next you have good knowledge फिर से अगर हम देखें तो good क्या है एक adjective हो गया और knowledge क्या है एक noun हो गया तो ध्यान रखना है कि जब भी adjective पिलस noun यह वाला structure हो तो आगे आपको article चाहिए यानि यहाँ पर हम क्या करेंगे ए इस्तमाल करेंगे a good knowledge okay very good आगे बड़े अगर हम तो भई articles जो है इनके बाद जो है noun आता है या articles प्लस adjective प्लस noun ऐसा आता है लेकिन कभी भी कोई articles के बाद में कोई वर्व नहीं आती है यहाँ आप यहाँ देखो sponsored sponsored क्या है यहाँ पे एक वर्व है तो sponsored एक वर्व है और इसके पहले जो हमने दाइसमाल किया है यह गलत है क्यूं क्योंकि articles जो है हमेशा noun के पहले आएंगे clear? ओके next यह जो है important question है क्योंकि यह पिछली बार MPSI में पूछा गया था तो यहाँ पे हाँ अगर हम बात करें कि of the two answer this is definitely better हमेशा ध्यान रख रहा है कि जब भी of the two यह शब्द आ जाए तो जो भी comparative degree है of the two शब्द आ जाए तो comparative degree मिलेगी of the शब्द आ जाए तो जो भी comparative degree है इसके पहले आपको जो है दा इस्तमाल करना है clear? तो यह याद रखना है important question है of the two के बाद आप जो comparative degree उसके पहले दा इस्तमाल करना है comparative degree हम समझते हैं जिसके साथ में er आता है better, stronger यह जो शब्द हैं यह किस में आते हैं? comparative degree में आते हैं तो यह er वाले शब्द हैं object हुआ जाए तो इसके पहले हमें दा इस्तमाल करना है next it is pity that the son of millennia should indulge in stealing ठीक है पता सकते हो क्या है answer देखो कुछ नहीं simple है कि हमें पता है जो profession होते हैं यानि teacher, politician, businessman, singer, dancer ऐसे ही होते हैं millennia, billionaire तो यह जो millennia, billionaire यह जो शब्द है इनके पहले हम क्या करते हैं या teacher, politician यह जो शब्द हैं इनके साथ हमेशा हम क्या करते हैं articles A या N का इस्तमाल करते हैं ठीक है? हमेशा ध्यान रखाए इनके यह जो जैसे doctor आजाएं, यह भी profession है dentist आजाएं, यह भी profession है professor आजाएं, तो यह भी क्या है profession है तो यह जो पेशा जो होते हैं इनसे पहले हम क्या करते हैं? articles का इस्तमाल करते हैं तो ऐसा ही the son of millennia जो है, इसके पहले हम क्या करेंगे? ए जो शब्द है वो इस्तमाल करेंगे ए आर्टिकल जो है हम इस्तमाल करने वाले ऐसे ही, आप लोग फिर इसे बताओ इसमें क्यारर होने वाली? he wants to become politician whom he thinks is the servant of the pupil noirah देखो, यहाँ पे politician जो शब्द है हमने कहा है, कि इसके पहले आपको क्या करना है? इसलिए हमने क्या इसमाल किया? इसमाल किया, इसमाल किया ब्रह्मपुत्र is one of the longest rivers which originate in the Himalayas यह ध्यान में रखना है, नदियों के नाम हो इनको कैसे यान रख सकते हैं, इंडियन जोग्रोफी पड़ी है इंडियन जोग्रोफी या वल्ड जोग्रोफी भई नदिया हो, खाडी हो, सागर हो, समुद्र हो, यानि महा सागर हो, परवत हो, दीप हो, जीले हो, डेम हो इनके पहले आपको जो है, दा आर्टिकल का इस्तमाल आप करोगे ठीक है? ओके तो यहां पे भी एक याद रखने, का इस्तमाल करना, यानि कभी भी आपको पुलिस अकेला नहीं मिलेगा, आपको जो है, दा पुलिस जो शब्द है, यह इस्तमाल करना है नेक्स्ट, अल्दो दा विलियंट राइटर एन लाइंग, पैसी मिजम प्रिवेल्स इन ओल हर नोवेल्स देखो, यहाँ पे एन लाइंग, अभी तक हमें पता चल गया है कि भाई, ए और एन जो है, आर्टिकल्स हैं, लेकिन ए जो है, वो किसके साथ आता है, जिस शब्द की शुरुआत, जिस वर्ड की शुरुआत, वियंजन से हो, कंसोनेंट से हो, उसके साथ हम क्या करते हैं, इस्थमाल करते हैं, ओ जिसकी शुरुआत बोवल से हो, उसके साथ हम एन इस्थमाल करते हैं, तो यहाँ पे देखो, एन लाइंग लिखा है, एन के बाद क्या ले रहे हैं, यहाँ ले रहे हैं, तो एन के बाद एल वाले लाइंग, इस सब्द नहीं आएगा, बल्कि अगर आप जो है Apple होता तो हम हमारा क्या होता ही है सही होता Apple क्यूंकि एन के बाद ए यह आ रहा है इंगले हैं A, E, I, O, U इनके बाद इनके पहले हमें एन इस्तमाल करना है बाकी जितने भी अक्षर हैं उनके पहले हम A इस्तमाल करें यानि एन लाइंग जो है यह गलत है जो R है ये क्या है ये H जो है इसमें silent होता है यानि हम यहां से पढ़ते हैं इसे O से पढ़ते हैं तो चुकि इन शब्दों की शुरुआत कहां से हो रही है यानि इनका चारण जब हम बोलते हैं तो हम स्वर से इनको बोलते हैं R यानि A से year यानि E से owner यानि O से धियान रखना के articles में A N के concept को एकदम से जो clear करते हैं हिंदी के स्वर जब भी हिंदी के स्वर अगर वहां आते हैं तो आप क्या कर सकते हो कि उनको चेक करकर आप जो है articles का इस्तिमाल कर सकते हो यदि हिंदी के स्वर से शुरुआत हो रही है तो A एक स्वर है तो हम क्या कर रहेंगे यहाँ पर N इस्तिमाल करेंगे तो A R गलत है यहाँ पर क्या होगा N R होगा भले ही H वहाँ पहले आ रहा है लेकिन H silent है हम O से जो है शुरुआत कर रहे हैं Mena had applied for A loans ध्यान रखना है कि A N जो articles हैं इनके साथ हमेशा singular जो है वर्वली जाएगी यहाँ पर A loans यह जो लिखा है यह गलत है क्योंकि यहाँ पर S जो इस्तिमाल हुआ है इसके साथ जो है हमें A जो है यह हम नहीं इस्तिमाल करेंगे यहाँ पर जो article A है यह गलत इस्तिमाल हुआ है क्योंकि A जो है singular के साथ आता है और यहाँ पर जो loans है यह क्या है plural यानि जो हमारी error है वो कौन सी है first part में है loans के साथ जो है कभी भी sorry A के साथ जो है कभी भी plural noun नहीं आएगी इनके साथ plural noun नहीं आती है okay when I meet him the couple of days back he was writing a new book यह एक और बात ध्यान रखना है कि यह जो the couple of शब्द है यह कुछ शब्द होते हैं English में जिसने हम as it is ही लिखा जाता है जिसे the couple of यह हम कभी नहीं लिखते है हम हमेशा a couple of ही लिखेंगे the couple of हमें कभी नहीं लिखना है हमें हमेशा का लिखना है एक couple of ही लिखना है clear okay next I sat down opposite him and and produced I sat down opposite him and produced the packet of cigarettes okay हमें कुछ शब्द ध्यान रखना है जैसे a shawl office a band of musicians a pride of loyan यानि यह क्या होते है जैसे शेर के samu के लिए शेर के समू के लिए हम का इसमाल करते है pride ठीक है मचलियों के समू के लिए क्लिए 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 शोल band of musicians a a boy of girl यानि लड़कियों की टोली a troop of monkey यानि जो बंदर है उनका उनका समू ठीक है a bucket of flower यानि यह सभी क्या है यह है collective now यह सभी क्या है collective now यह भी आपको ध्यान रखना है यह भी ऐसा question पुछा था लोईन के लिए हम क्या इसमाल करते है प्राइट ठीक है बंदरों के लिए क्या इसमाल करेंगे टुप तो यह क्या होते है collective now होते है इसा ही एक और collective now का होता है एक packet यह इनके पहले क्या क्या करना है आपको ए-n में से हम कुछ इसमाल करेंगे तो यानि यहाँ पे जो packet of cigarette है यह एक collective noun है और इसके पहले हमें जो ह दा इस्तमाल नहीं होगा, बल्कि हम ए जो है वो इस्तमाल करने वाले हैं, उमीद है, समझ में आया होगा, next, working together for the first time, ठीक है, first के साथ दा correct है, the father and son developed concepts of how they could accomplish the task and how the obstacle could be overcome, okay, देखो, कुछ शब्द हैं, जो गुरुप में आते हैं, जैसे हिंदी में कहें, तो दुन्द समास, ठ ठीक है, लेकिन यहाँ पर अगर हम बात कहने हैं, तो देखो, यह से, mother and father, ठीक है, एक हमने लिखा रहे हैं, यानि माबाप, ठीक है, यो गुरुप में इस्तमाल होगे, ठीक है, बाप बेटा, यानि father and son, ठीक है, बाप बेटी, माबेटी, mother and son, कहने का मतला है, इनको हम क्य करते हैं, गुरुप में इस्तमाल करते हैं, बाप बेटा, माम, मामी, ममी, पापा, इस तरह के कुछ दादादी, यह क्या होते हैं, यह क्या होते हैं, यह क्या होते हैं, तो यह जब ए से गुरुप में इस्तमाल होते हैं, जैसे यहाँ पर क्या आया है, father and son, यानि जो बाप आपको इस्तमाल नहीं करना होता है कोई भी आर्टिकल आपको इस्तमाल नहीं करना होता है तो एसा ही ये शब्द है कि Mother and Father, Father and Son इस तरीक के शब्द इनके आगे आप कोई भी आर्टिकल जो है इस्तमाल नहीं करोगे यानि यहां दा इस्तमाल नहीं होगा बस सीधा यही लिखा जाएगा working together for the first time father and son यहां से यानि कोई article इस्तमाल नहीं होगा ऐसे ही कुछ और भी शब्दें जिनके साथ the इस्तमाल नहीं होता है जिनको आपको अपनी किताबों से पढ़ना है लेकिन यहां हम बात करें I have come to learn that your father is good ध्यान रखें कोई भी subject जो होता है उसके पहले हम जो है article इस्तमाल नहीं करते हैं subject के पहले हम कोई भी article इस्तमाल नहीं करेंगे यहां पर तो double proposition हो रहा है लेकिन subject से पहले हम article इस्तमाल नहीं करेंगे यानि हमारा जो answer वो कौन सो होगा second यानि at history यानि history, mathematics इनके पहले भी हम जो है article इस्तमाल नहीं करते हैं ध्यान रखना ठीक है तो दो-तीन नियम है कुछ दो-तीन से जादा है कुछ नियम में जिनके आगे हमें article इस्तमाल नहीं करना होता उनमें ये एक ये important है ये exam में पूछा जाता है ऐसा ही ये subject है बाकी कुछ बाते आपको book से पढ़ना है तो कहने का मतला है अभी जो है आप गहरी सांस लीजिए क्योंकि articles के related जो concept है वो थोड़ से समझने में जटेल है उमीद है समझ में तो आया होगा लेकिन अगर आपकी हाँ हो तो मैं आगे एक और concept जो है आपको समझा सकता हूँ ठीक है तो पहले घहरी सांस लीजिए तब जाकर जो है मैं आगे का एक और concept समझा हूँ ready हो समझने के लिए ठीक है क्योंकि वो थोड़ा सा जटेल है उसे समझने के लिए समझा हूँ ओके जब भी ध्यान रखना है जब भी noun आ जाए फिर of आ जाए और फिर से noun आ जाए तो इसके पहले अगर आपको कोई article इस्तमाल करना है तो आप वो the article इस्तमाल करोगे यानि जब भी noun आ जाए off आ जाए और फिर से noun आ जाए यानि संग्या ही आए तब आप क्या करोगे दा इस्तमाल करोगे मतलब जैसे कि यहाँ off सब देख़े यानि सबसे पहले हम क्या करेंगे off चेक करेंगे ठीक है? देखो off हमने यहाँ भी देखा लेकिन अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ number यहाँ कोई संख्या नहीं संख्या नहीं है यहाँ पर number एक संख्या नहीं होती pretty girls adjective है और फिर यहाँ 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 इधर तो हमें noun मिल रही है इस of के लेकि इधर हमें noun नहीं मिल रही इस तरफ तो noun इस तरफ noun हमें नहीं मिल रही, girls यानि संग्या में आ जाएगा, ऐसा ही अगर हम इस ओफ को देखें, यानि इसमें तो देखो a small हुआ है तो ठीक है, क्योंकि हम दा इसमाल नहीं करें, क्योंकि दोनों ओफ की इधर उधर noun नहीं है, लेकिन इस ओफ की उपर बात करें, तो दे केंदर, केंदर भी क्या है, एक संग्या है, ठीक है, तो देखो, कुछी शब्द होते हैं, कि ये संग्या है या नहीं, तो हमें ये पता करना, नावन होते हैं, एडवर होते हैं, एडजिक्टिव होते हैं, प्रोनावन होते हैं, सब में देख देखकर उसे चेक करते रही, जैसे center जो है, ये pronoun तो नहीं है, ये वर्वी भी नहीं है, ये adjective भी नहीं है, तो क्या है, फिर noun ही अगर इतना कुछ नहीं है, तो है ना कुछ fix होते हैं, words के कुछ fix type होते हैं, तो उनमें इस परकार से हम देख सकते हैं, तो यहाँ पर center भी noun है, attraction भी noun है, जब off के दोनों बलकि वहाँ हम जो है दा इस्तमाल करते हैं